नमस्कार, जनभावना टाइम्स में आपका स्वागत है। मैं हूं गार्गी। मोहाली के इंडियन स्कूल ऑफ बिजनेस में चल रहे पांचवें प्रोग्रेसिव पंजाब इन्वेस्टर्स समिट का दूसरा और अंतिम सत्र शुक्रवार को खत्म हो गया। दूसरे दिन पंजाब की मान सरकार ने स्वास्थ्य क्षेत्र में निवेशकों के सुझाव सुने। निवेशकों ने हेल्थ केयर सेक्टर में अलग-अलग तरह के करों से राहत मांगी। इन्वेस्टर्स समिट में स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर बलबीर ने होशियारपुर में बड़ा नेचुरल थेरेपी केंद्र खोलने का ऐलान किया है। कृषि क्षेत्र में चर्चा को लेकर दूसरा सत्र में विस्तार से चर्चा हुई। पंजाब के माइक्रो कोल्ड स्टोरेज चेन खोलने के लिए सरकार केंद्र से आग्रह करेगी। प्रोग्रेसिव पंजाब समिट के एग्री सेशन में कृषि मंत्री कुलदीप धालीवाल ने कहा है कि पराली बॉयलर लगवाने पर सात साल तक जीएसटी में सौ प्रतिशत छूट मिलेगा। पंजाब में कपास उत्पादन का क्षेत्र बढ़ाया जाएगा। सिंचाई के लिए किसानों को एक अप्रैल से खुला पानी मिलेगा। वहीं सरकार शहद उत्पादकों के लिए बेयर हाउस बनाएगी। गुरुवार को दो दिवसीय समिट का शुभारंभ करते हुए सीएम मान ने जालंधर में स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी खोलने का ऐलान किया था। उन्होंने कहा है कि जालंधर खेलों के हब के रूप में जाना जाता है और देश में जिलों की स्पोर्ट्स गुड्स मैन्युफैक्चरिंग में पचहत्तर फीसदी हिस्सेदारी है। सरकार ने जालंधर में एक आधुनिक स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी भी खोलने का ऐलान किया, जिससे राज्य में अंतर्राष्ट्रीय स्तर के खिलाड़ी तैयार किए जा सके। इस मौके पर सीएम ने कहा है कि पंजाब में निवेश के इच्छुक उद्योगपति सीधे जमीन पर जाकर उद्योग स्थापित करेंगे। उन्होंने कहा है कि सरकार कारोबारियों को एमयू, एनओसी और सीएलयू जैसे औपचारिकताओं में नहीं उलझाएंगे। उद्योगों को प्रोत्साहन देने के लिए बड़ा ऐलान करते हुए सीएलयू यानी चेंज इन लैंड यूज और एनओसी को खत्म करने की बात कही है। उन्होंने कहा है कि निवेशकों को राज्य में निवेश करने की सुविधा देने के लिए सरकार जल्द ही जमीन के प्रयोग में सीएलयू और एनओसी को खत्म कर देगी। इस मौके पर मेदांता ग्रुप के चेयरमैन डॉक्टर नरेश त्रेहन ने कहा है कि पंजाब की आर्थिकता विकासशील है, इसीलिए राज्य में अथाह संभावनाएं हैं। उनकी जड़ें पंजाब में गहरी और राज्य सरकार के सक्रिय सहयोग से वो राज्य के स्वास्थ्य क्षेत्र में निवेश करने के मौके तलाश रहे हैं। देश का अन्नदाता होने के बावजूद राज्य के औद्योगिक क्षेत्र में बहुत बदलाव देखने को मिल रहा है और मुख्यमंत्री प्रगतिशील पंजाब की आशा का प्रतीक है। बाकी खबरों के लिए आप हमारे वेबसाइट www.thejbt.com को लॉगिन कर सकते हैं। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए देखते रहिए जनभावना टाइम्स। नमस्कार।